तो देखो यार, इसमें दो तरह की स्पीसी होती है, एक होता है इलेक्ट्रॉन रिच और एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। भाई सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसी, जो अमीरों का बादशाह जो है वो क्या है? Nucleophile. क्या होता है? Nucleophile. बोलो सभी ये नाम, बोलो सभी, बहुत बढ़िया। अब ये जो nucleophile है इसका मतलब क्या है? न्यूक्लियस लविंग, न्यूक्लियस को प्यार करने वाला। अब एक क्या बात है चुनो, है बड़ा प्यार करते हो न्यूक्लियस को। अब यहां पे अगर हम बात करें, एटीपी को प्यार करो चुनो, न्यूक्लियस को नहीं। तो यहां पे अगर हम बात करें nucleophile की, अगर हम बात करें तो न्यूक्लियस लविंग है ये। तो न्यूक्लियस का चार्ज क्या होता है? पॉजिटिव। क्या होता है? पॉजिटिव। और फाइल का मतलब क्या होता है? लविंग। तो भाई प्लस को प्यार कौन करेगा? माइनस। माइनस का मतलब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट या रिच, बस। तो nucleophile क्या होता है? इलेक्ट्रॉन रिच, ठीक है। अब जैसे इसके एग्जाम्पल, अब देखो इसमें दो तरह के हो सकते हैं, या तो ये नेगेटिवली चार्ज हो सकता है या it can be neutral as well. अब देखो इसके एग्जाम्पल बहुत इजीली देख के समझ में आ जाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल वाटर हो गया, NH3 हो गया, फॉर एग्जाम्पल RNH2 हो गया, RSH हो गया, ROH हो गया, और भी न्यूमरस इस तरह के बहुत सारे हो सकते हैं। ध्यान से देखो सभी के सभी, आप इनको समझो कि ये nucleophile क्यों है, ठीक है। किसी भी एक को पकड़ लो, पहले पानी को पकड़ लो, इसके मॉलिक्यूल को आइडेंटिफाई करो। They can be negatively charge as well. भाई नेगेटिव चार्ज में तो बल्कि और बेटर nucleophile होगा, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और भी क्या होगी, ज्यादा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे जैसे एग्जांपल दे रहा हूं, जैसे मान लो हमारे पास क्या है, OH माइनस, उसके अलावा क्या है, RO minus, ठीक है। उसके अलावा फॉर एग्जाम्पल हमारे पास है RCOO minus, उसके अलावा PHO minus, O minus के अलावा भी हो सकते हैं, O minus के अलावा भी हो सकते हैं, जैसे कि for example R minus, R का मतलब कुछ मिथाइल इथाइल, उसके ऊपर क्या है, माइनस। तो इस तरह के नेगेटिव चार्ज टाइप के जो होते हैं ये क्या होते हैं, nucleophile. उसके अलावा ध्यान से देखो, इन सब के अलावा भी अगर हम बात करें तो जैसे कि ये जो एल्कीन होता है, नॉर्मल कोई alkene, normal for example alkene के अलावा डाइइन, या फॉर एग्जाम्पल हमारे पास हुआ बेंजीन या हुआ एल्काइन, ये सब भी क्या होते हैं, न्यूट्रल, और क्या होते हैं, nucleophile. तो देखो समझने वाली बात बहुत ही सिंपल है। अगर मैं बात करूं पानी के एक मॉलिक्यूल लेता हूं और बाकी सब वैसे ही हैं, ये लोन पेयर कंटेनिंग सब्सटेंसेस जो हैं। तो जैसे ये लिया पानी का मॉलिक्यूल, ये है पानी का मॉलिक्यूल, बेंट स्ट्रक्चर है। अब यहां पे अगर हम देखें तो यहां पे O की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी दोनों से क्या है, ज्यादा। तो O पे क्या होगा, पार्शियल माइनस नेगेटिव, यहां पे पार्शियल पॉजिटिव, ठीक है भाई। है तो इस पे दोनों चीजें, माइनस भी है और प्लस भी है। तो इसको इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट क्यों नहीं बोला, प्लस भी था इसके पास, तो दोनों चीजें थी। लेकिन आप समझो चार्ज ओवरऑल क्या होगा? जीरो, यानी जितना माइनस है उतना ही प्लस है। तो delta minus is equal to two time delta plus. अब यहां पे एक तो चार्ज की वैल्यू एक ही जगह पे डबल हो गई, यहां पे दोनों जगह प्लस चार्ज क्या हो गया? डिस्ट्रीब्यूट। दूसरी बात, इसके पास क्या अवेलेबल है? लोन पेयर, दो दो लोन पेयर है, पर चलो लोन पेयर है वही बड़ी बात है। तो उस कारण ये electrophile हुआ, उसी कारण क्या हुआ? electrophile. तो सभी में यही रीजन है। जैसे N H three, sorry nucleophile, क्या हुआ? nucleophile. जैसे NH3 हो गया, NH3 में नाइट्रोजन के आसपास कितने छोटू हैं? तीन। तो तीनों छोटू पे क्या आएगा? डेल प्लस। क्या आएगा? Del plus. लेकिन नाइट्रोजन पे जो डेल माइनस आएगा वो तीनों H plus के क्या होगा? इक्वल, तीनों को मिला के मतलब एडिशन होगा। तो इसलिए ये क्या होता है? nucleophile होता है। ये भी होता है, ये भी होता है। ये सब जो होते हैं, why they are nucleophile, alkene वगैरह। तो भाई देखो, ये जो पाई बॉन्ड है, पाई बॉन्ड का जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड होता है ये टाइटली हेल्ड होता है या लूजली हेल्ड होता है? कौन सा बॉन्ड है? Pi bond. पाई बॉन्ड में ओवरलैपिंग स्ट्रॉन्ग या वीक? वीक होती है, तो इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड आसानी से क्या हो जाता है? पोलराइज। क्या हो जाता है? पोलराइज। तो इलेक्ट्रॉन देना इसके लिए क्या हो जाता है? आसान। तो इसीलिए एल्कीन, डाइन, एल्काइन, इस तरह के जमूरे क्या होते हैं? nucleophile. क्या होते हैं? nucleophile. बेंजीन भी इसी तरह का केस है, सिमिलर केस है, ये भी क्या हुआ? nucleophile. अब इसी में ऑब्वियसली नेगेटिव चार्ज अगर आएगा तब तो चांसेस और ज्यादा बढ़ गए, बल्कि साफ दिख रहा है, क्योंकि अब यहां पे ओके पास नंबर ऑफ लोन पेयर भी क्या हो गए? ज्यादा हो गए, उनमें रिपल्शंस भी ज्यादा है आपस में, तो जल्दी से इलेक्ट्रॉन देना चाहेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वहां पे क्या हो गई? इंक्रीज हो गई। तो नेगेटिव चार्ज वाले तो नेचुरली बेटर हैं और भी बढ़िया। देखो यार, अब जिंदगी में अगला बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं जो इसमें गरीबी का शिकार होता है। ये गरीबी का शिकार जो है इसका नाम है electrophile. बोलो भाई सभी नाम बोलो। अच्छा, एक चीज छोटी सी मैं बताना रह गया, nucleophile को रिप्रेजेंट किया जाता है एन यू माइनस, लिख लो उसको, capital N small U minus, normally N U minus से उसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहां पे electrophile को रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग ई प्लस से। किससे? ई प्लस से। तो भाई अब देख लेते हैं भाई ई प्लस का क्या खेल है। अब देखो अगेन इस केस में दो पॉसिबिलिटी है, या तो ये पॉजिटिवली चार्ज होगा या ये क्या होगा? न्यूट्रल। सबसे पहले पॉजिटिव चार्ज की बात करते हैं। जैसे कि मान लो हमारे पास है कुछ ऐसा, जैसे देखिए सी एच थ्री प्लस, या हमारे पास है एन ओ टू प्लस, या हमारे पास है एन ओ प्लस, या हमारे पास है आर सी ओ प्लस। तो देखो यार इसमें क्या होता है ना, इसमें जैसे कार्बन है, कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? आठ होने चाहिए, पर यहां पे देखो कितने हैं? छह। तो ऑक्टेट इसकी क्या है? इनकम्प्लीट। उस कारण इस पे चार्ज क्या आ रहा है? पॉजिटिव। तो ये क्या हुआ? electrophile. तो ध्यान रखिए electrophile सिर्फ प्लस चार्ज आने से नहीं हो जाएगा, electrophile वो तब होगा जब उसकी ऑक्टेट भी क्या है? इनकम्प्लीट।
अच्छा, और बात करते हैं तो यहाँ पे सी एच थ्री प्लस में अगर आप चेक करोगे तो ये कार्बन की ऑक्टेट इनकम्प्लीट है। एन ओ टू प्लस में इस नाइट्रोजन की ऑक्टेट जब बनाओगे तो वो इनकम्प्लीट आएगी, एनओ प्लस में इसकी कम आएगी, ऑक्टेट इनकम्प्लीट आएगी। यहाँ आर सी ओ प्लस में ये जो दिख रहा है आपको इसकी ऑक्टेट क्या आएगी, इनकम्प्लीट आएगी। तो इस तरीके से पॉजिटिवली चार्ज हो सकते हैं, ये होते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे होते हैं, ठीक है। अलग से कभी-कभी रेयरली क्वेश्चन आ जाता है कि बताओ सेट ऑफ electrophile कौन-कौन सा है। जैसे मान लो क्वेश्चन आ गया एबीसीडी, और एबीसीडी में आपको दे दिया अलग-अलग electrophile, जो उसमें हो सकता है कोई electrophile हो कोई nucleophile हो, और आपसे ऑप्शन में आ गया कि बताओ भाई कौन electrophile है, तो ऑप्शन आ सकता है ABC, A and B, A B C and D, इस तरीके से। यानी क्वेश्चन आने को इस छोटी चीज से भी आने को आ सकता है, पर चांसेस कम रहते हैं क्योंकि बिल्कुल बेसिक बात है ये। अब उसके बाद न्यूट्रल की बात करते हैं, न्यूट्रल कैसे हो जाएगा ये, तो आइए देखते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें सी ओ टू की, ये रहा हमारा प्यारा सी ओ टू। देखिए सभी के सभी सी ओ टू की अगर हम बात करते हैं तो ये जो पर्टिकुलर कार्बन आपको दिखाई दे रहा है, इस कार्बन का इस पे डेल्टा प्लस है। ध्यान से देखो क्या है, डेल्टा प्लस। ये डेल्टा प्लस की वैल्यू इस दोनों जो डेल्टा माइनस है उनका समेशन के इक्वल होगी, यानी यहां पे माइनस, यहां पे माइनस, यहां पे डेल्टा प्लस, तो delta plus is equal to two times delta minus. तो यहां पे एक तो पॉजिटिव चार्ज काफी ज्यादा हो गया। अगली चीज, ये इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट कैसे करेगा, तो जब ये इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करेगा तो ये बॉन्ड क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, इसीलिए एक्सेप्ट कर पा रहा है। यानी यहां पे ऑक्टेट इनकम्प्लीट ना होते हुए भी ये क्या हुआ, electrophile. तो यहां पे डेल्टा प्लस है, काफी ज्यादा डेल्टा प्लस है, और कैसे एक्सेप्ट किए पता लग गया। इस जैसा एक और एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूं, वो है हमारा प्यारा एस ओ थ्री। एस ओ थ्री में अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो ऑक्टेट तो छोड़ो, यहां तो फुल एंजॉय चल रहा है। कितने बॉन्ड बनाए सल्फर ने, छह। इतना मजा सबके नसीब में नहीं होता है। अब यहां पे देखो कितने बॉन्ड बना लिए, छह बना लिए। <laughs> तो यहां पे फुल एंजॉय चल रहा है, लेकिन स्टिल, स्टिल इलेक्ट्रॉन लेने की कैपेबिलिटी देखो ठुल्लू की, कि कोई बात नहीं, आने दे आने दे, पुराने बॉन्ड को खट से तोड़ देगा। सो सल्फर को आपने देखा कि यहां पे एस ओ थ्री वाले केस में भी ये क्या हुआ, electrophile. उसके अलावा एक और आता है हमारे पास कार्बीन का case, C C L two, C C L two type का। ये बहरूपिया टाइप की चीज है। ये ठुल्लू लगता अमीर है, है गरीब, है ना, कपड़े अच्छे अच्छे पहनता है, पर्स में एक रुपया भी नहीं है उसके।
तो यहां पे डाइक्लोरोकार्बिन जो है ये अमीर लगने का रीजन जानते हो ना, क्या है इसके पास? लोन पेयर। तो लोन पेयर दिखा के ये खुश हो जाता है कि हाँ मैं अमीर हूं, डाइक्लोरोकार्बिन, ठीक है। लेकिन अगर आप चेक करोगे इसके नंबर ऑफ टोटल इलेक्ट्रॉन कितने आ रहे हैं? छह आ रहे हैं, होने कितने चाहिए? आठ। तो बस, तो नहीं सिर्फ लोन पेयर देख के खुश मत हो जाना कि ये अमीर है, nucleophile है। ये nucleophile नहीं, क्या है ये? electrophile. डाइक्लोरोकार्बिन, इस तरह के स्पीसी को डाइक्लोरो मतलब कार्बिन बोलते हैं। ये पर्टिकुलर डाइक्लोरोकार्बिन है। तो कार्बिन के अंदर हमारे पास न्यूट्रल भी है और छह इलेक्ट्रॉन भी है। ये रेयर केस है, ठीक है ना। हाँ, छह इलेक्ट्रॉन है तो वेकेंट तो होगा ही, नेचुरल सी बात है। तो आपको अंदाजा लग गया कि electrophile क्या है और nucleophile क्या है। सारे ऑर्गेनिक के हर स्टेप में जो लड़ाइयां होंगी वो electrophile और nucleophile के बीच में ही होगी। अगर हमने electrophile और nucleophile को पहचानना सही से सीख लिया तो हम इलेक्ट्रॉन का फ्लो समझ जाएंगे। अब ये बताओ, तुम ही बताओ, इलेक्ट्रॉन का फ्लो किधर होगा? nucleophile की तरफ से होगा या electrophile की तरफ होगा? nucleophile से electrophile, नया बॉन्ड बनेगा, पुराना टूटेगा, ऐसे ही चलता रहेगा आगे खेल। और क्या, उसी को मैकेनिज्म बोल देते हैं, है ना, इतनी सी बात है।